नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम इतिहास से संबंधित कुछ प्रश्नों का डिस्कस करेंगे। तो जिन प्रश्नों की हम यहाँ बात करेंगे चलिए उनको देख लेते हैं। तो इसमें जो सबसे पहला हमारा प्रश्न है कि बुद्ध चरित्र, जिसे बौद्धों का रामायण कहा जाता है, के रचनाकार कौन है। ठीक है, हमें बताना है कि बुद्ध चरित्र जो ग्रंथ है जिसे बौद्धों का रामायण कहा जाता है, तो इस बुद्ध चरित्र के रचनाकार कौन है। Option A Ashwaghosh, option B Vasumitra, option C Buddhaghosh और ऑप्शन डी नागार्जुन। तो इसका जो सही आंसर है वह है अश्वघोष, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका सही है। तो बुद्ध चरित्र के रचयिता कौन है? बुद्ध चरित्र के रचयिता या रचनाकार हैं अश्वघोष, और बुद्ध चरित्र को ही बोला जाता है बौद्धों का रामायण। और जो बुद्ध चरित्र है यह संस्कृत भाषा में लिखा गया है, तो यह भी आपको याद रखना है कि संस्कृत भाषा में लिखा गया महाकाव्य है बुद्ध चरित्र। ठीक है, और इसके रचयिता तो देख ही लिए हैं कौन है, अश्वघोष। और इसमें क्या है कि इस पूरे बुद्ध चरित्र में भगवान बुद्ध के पूरे जीवन का वर्णन किया गया है। ठीक है, और इस ग्रंथ को इस तरीके से रचा गया है जैसे कि, कि जो वाल्मीकि रामायण है उसी तरीके से इसको भी रचा गया है, इसलिए इसे बौद्धों का रामायण भी कहा जाता है। आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से महाविभास शास्त्र के रचयिता कौन है। ठीक है, महाविभास शास्त्र इसके रचयिता हमें बताना है कि कौन है। Option A Vasumitra, option B Asanga, option C Nagarjuna और ऑप्शन डी अश्वघोष। तो इसका जो सही आंसर है वह है वसुमित्र। ठीक है, तो महाविभास शास्त्र के जो रचयिता हैं वह हैं वसुमित्र। ठीक है, अब जो वसुमित्र थे यह एक प्रसिद्ध बौद्ध दार्शनिक भी थे और लेखक भी थे। ठीक है, तो यह आपको याद रखना है कि वसुमित्र एक प्रसिद्ध बौद्ध दार्शनिक थे और लेखक थे। इनके द्वारा महाविभास शास्त्र की रचना की गई थी। और यह क्या थे कि जो कुषाण वंश के सम्राट थे कनिष्क, कौन थे? कनिष्क। तो कनिष्क के यह समकालीन था, यह भी आपको याद रखना है। और वसुमित्र से एक प्रश्न और पूछा जाता है कि जो चतुर्थ बौद्ध संगीति हुई थी, कौन सी चतुर्थ बौद्ध संगीति हुई थी, तो इसका सभापतित्व भी इन्हीं ने किया था। चतुर्थ बौद्ध संगीति के सभापति भी कौन थे? वसुमित्र थे। आगे बढ़ेंगे कि कौन सी बौद्ध रचना गीता के समान पवित्र मानी जाती है। गीता के समान पवित्र, ठीक है, यह कौन सी रचना मानी जाती है ये हमें बताना है।
Option A Jataka, option B Dhammapada, option C Pitaka और ऑप्शन डी बुद्ध चरित। तो इसका जो सही आंसर है वह है धम्मपद। ठीक है, तो धम्मपद को जो माना जाता है उसको गीता के समान पवित्र माना जाता है। ठीक है, और जो धम्मपद है यह बौद्ध साहित्य का सबसे लोकप्रिय ग्रंथ है। और इस ग्रंथ में है क्या? तो इस ग्रंथ में जो भगवान बुद्ध के नैतिक उपदेश है उन उपदेशों का संग्रह किया गया है। तो इसलिए यह क्या है, गीता के समान पवित्र मानी जाती है। आगे बढ़ेंगे कि बौद्ध धर्म में भावी बोधिसत्व या भविष्य के बोधिसत्व किसे माना गया है? Option A Vajrapani, option B Padmapani, option C Manjushri और ऑप्शन डी मैत्रेय। तो इसका जो सही आंसर है वह है मैत्रेय। ठीक है, भावी बोधिसत्व या भविष्य के बोधिसत्व, जो भविष्य में जो बुद्ध होंगे वह किसे माना गया है? तो यह मैत्रेय को माना गया है। ये माना गया है कि भविष्य में फिर से बुद्ध का जन्म होगा और उनका नाम क्या होगा? उनका नाम होगा मैत्रेय। ठीक है, और भविष्य में फिर से एक बार बुद्ध अवतरित होंगे और वह फिर से बुद्ध बोधिसत्व को प्राप्त करेंगे और यह विशुद्ध धर्म की क्या देंगे, शिक्षा देंगे। आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से बौद्ध धर्म का मूल आधार क्या है। ठीक है, बौद्ध धर्म का मूल आधार हमें बताना है। ऑप्शन ए चार आर्य सत्य, ऑप्शन बी अष्टांगिक मार्ग, ऑप्शन सी त्रिरत्न और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वह है चार आर्य सत्य। ठीक है, बौद्ध धर्म का जो मूल आधार है वह कौन सा है? वह है चार आर्य सत्य। अब यह चार सत्य कौन से हैं? तो चार सत्य हैं कि दुख, पहला तो क्या है दुख। अब दुख के बाद जो दूसरा है वह है दुख समुदाय। पहला हो गया दुख, दूसरा हो गया दुख समुदाय, तीसरा हो गया दुख निरोध, तीसरा हो गया दुख निरोध और जो चौथा है वह है दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा। ये चार प्रकार के मूल आधार हैं। पहला है दुख, दूसरा है दुख समुदाय, तीसरा है दुख निरोध और चौथा है दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा। आगे बढ़ेंगे कि महान धार्मिक घटना महामस्तकाभिषेक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है और किसके लिए की जाती है। ठीक है, तो महामस्त महामस्तक अभिषेक, ठीक है, इसको अगर हम पढ़ें तो यह है महामस्तक अभिषेक, यह किससे संबंधित है? तो यह संबंधित है बाहुबली से। ठीक है, अब बाहुबली से संबंधित है तो जो महामस्त अभिषेक है यह किस कितने शब्दों से बना है? पहला तो शब्द है महा, फिर शब्द है मस्तक और उसके बाद एक शब्द है इसमें अभिषेक। इसमें तीन शब्द जुड़े हुए हैं, महामस्तक अभिषेक। ठीक है, तो यह है कि एक बड़े स्तर पर एक अभिषेक का आयोजन किया जाता है और यह कहाँ होता है? यह कर्नाटक के श्रवणबेलगोला में आयोजित होता है। यह बारह वर्ष के अंतराल पर होता है और यहाँ पर गोमटेश्वर बाहुबली का एक महामस्त अभिषेक होता है इसलिए यह बाहुबली के लिए किया जाता है, तो यह आपको याद रखना है। आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से चाणक्य का अन्य नाम क्या था। ठीक है, चाणक्य का हमें दूसरा नाम बताना है। तो चाणक्य को हम एक तो विष्णुगुप्त के नाम से जानते हैं, चाणक्य को विष्णुगुप्त के नाम से भी जानते हैं और कौटिल्य के नाम से भी जानते हैं, तो यह आपको याद रखना है। आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसका नाम देवानाम प्रियदर्शी था। ठीक है, देवानाम प्रियदर्शी, देवानाम प्रियदर्शी यह किसे कहा जाता है? यह कहा जाता है अशोक को। ठीक है, अशोक को कहा जाता है देवानाम प्रियदर्शी। ठीक है, और अशोक जो थे वह मौर्य राजवंश से संबंधित थे। ठीक है, विश्व प्रसिद्ध और शक्तिशाली सम्राट थे, तो यह भी आपको याद रखना है। और इन्होंने अखंड भारत पर राज किया अशोक ने। आगे बढ़ेंगे कि कलिंग विजय के बाद अशोक ने निम्न में से किस धर्म को अंगीकार कर लिया। ठीक है, कलिंग की विजय प्राप्त की, फिर इसके बाद उन्होंने एक धर्म को अंगीकार कर लिया, उस धर्म का नाम क्या था? तो उस धर्म का नाम था बौद्ध धर्म। ठीक है, कलिंग पर विजय प्राप्त की और वहां पर बहुत सारा खून खराबा देखा तो इनका हृदय पलट गया और उसके बाद उन्होंने क्या, कौन सा धर्म अंगीकार कर लिया? तो बौद्ध धर्म अंगीकार कर लिया। और इसी कलिंग विजय के फलस्वरूप जो मौर्य वंश था या मौर्य साम्राज्य था, इसका पतन शुरू हो गया या पतन ही हो गया। ठीक है, आगे बढ़ेंगे कि मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की थी। ठीक है, जो मौर्य साम्राज्य था इसकी स्थापना किसने की थी ये हमें बताना है। ऑप्शन ए बिंदुसार ने, ऑप्शन बी चंद्रगुप्त मौर्य ने, ऑप्शन सी अशोक ने और ऑप्शन डी बिंबिसार ने। तो इसका जो सही आंसर है वह है option number B Chandragupta Maurya ने। ठीक है, तो जो मौर्य साम्राज्य था इसकी स्थापना करी थी चंद्रगुप्त मौर्य ने। और चंद्रगुप्त मौर्य जो थे वह भारत के प्रथम हिंदू सम्राट थे, यह आपको याद रखना है, भारत के प्रथम हिंदू सम्राट यह थे चंद्रगुप्त मौर्य। मौर्य साम्राज्य की करी थी स्थापना। ठीक है, और अगर हम बात करें चंद्रगुप्त मौर्य की, तो चंद्रगुप्त मौर्य ने पूरे भारत को एक साम्राज्य एक साम्राज्य के अधीन लाने में सफल रहे। ठीक है, यानी अखंड भारत पर या पूरे भारत पर जो राज करने वाले शासक थे वह थे चंद्रगुप्त मौर्य। तो चंद्रगुप्त मौर्य के संबंध में इतनी जानकारी और आपको याद रखना है। Thank you दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।